स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से मेरे YouTube channel में। तो आज मैं आप सबको गोरखपुर महानगर के रेल म्यूजियम से लेकर गोरखपुर मरीन ड्राइव होते हुए गार्डेनिया अपार्टमेंट तक के नज़ारे आज हम आपको दिखाएंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आपको ऐसे ही गोरखपुर के डेवलपमेंट पर वीडियो देखने को मिलती रहे। और फाइनली दोस्तों अभी हम हैं गोरखपुर के रेल म्यूजियम वाले रोड में और आप देख पा रहे हो काफ़ी शानदार नज़ारा रात का और चौड़ी चौड़ी चमचमाती हुई मेट्रो सिटी जैसी सड़कें आज जो है कि गोरखपुर में बन चुकी हैं। और फाइनली दोस्तों हम आ चुके हैं रेल म्यूजियम। ये जो आप देख रहे हो, ये जो सामने का जो नज़ारा आप देख पा रहे हो, यही है गोरखपुर का रेल म्यूजियम। और आज काफ़ी ज़्यादा भीड़ भी देखने को मिला मुझे और भीड़ तो गाइस हर तरफ आज जो है कि मुझे देखने को काफ़ी ज़्यादा मिल रहा है। मतलब गोरखपुर में जो भी घूमने वाली जगह है काफ़ी ज़्यादा भीड़ है, जबकि आज दिन मंगलवार है और ना ही कोई हॉलीडे है और ना ही कोई फेस्टिवल है। इसके बावजूद यार गोरखपुर में जो भी टूरिस्ट स्पॉट्स हैं वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ देखने को जो है कि मिल रहा है, ख़ासतौर पे रात के टाइम तो और भी ज़्यादा। और अपना जो गोरखपुर शहर है दोस्तों काफ़ी तेज़ी के साथ जो है कि बदल रहा है। और फाइनली अब हम दोस्तों ट्रेवल करते हुए आ चुके हैं गोरखपुर के मरीन ड्राइव पर और आप देख पा रहे हो काफ़ी शानदार नज़ारा, काफ़ी खूबसूरत। और आपको मैं बता दूं कि अब जो है कि अपने मरीन ड्राइव पर जो है कि काफ़ी ज़्यादा भीड़ एक बार फिर से जो है कि अब होने लगी है, क्योंकि I think जैसे कि दिन में धूप काफ़ी तेज़ हो रहा है तो जिस कारण भी लोग जैसे कि आना नहीं चाह रहे हैं और इसीलिए शायद रात को काफ़ी ज़्यादा भीड़ हो रहा है। और आप लोग ये देख पा रहे हो, जबकि यहाँ से नौका विहार अभी भी दो ढाई किलोमीटर दूर है, इसके बावजूद काफ़ी ज़्यादा भीड़ जो है कि देखने को मिल रहा है अपने गोरखपुर के मरीन ड्राइव पर। जबकि दोस्तों अपने इस मरीन ड्राइव पर जो है लगभग 2000 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा राशि की जो परियोजनाएं हैं अंडर कंस्ट्रक्शन हैं। अब दोस्तों आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि जब ये परियोजनाएं जब कंप्लीट हो जाएंगी तो अपना गोरखपुर का मरीन ड्राइव एक वर्ल्ड लेवल का मरीन ड्राइव जो है कि होने वाला है। और मैं आपको बता दूं कि अपने इस मरीन ड्राइव पर जो जो बड़ी बड़ी परियोजनाएं चल रही हैं कुछ इस प्रकार से हैं, जैसे कि होटल ताज बन रहा है यहाँ पर 25 फ्लोर का, और जिसकी लागत जो है कि साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए जो है कि मानी जा रही है। और इस तीन साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए में होटल ताज के अलावा दो बड़े बड़े हाई राइज अपार्टमेंट्स भी होंगे, शॉपिंग मॉल भी होगा। और इसके अलावा लगभग एक हज़ार करोड़ रुपए की लागत से यहाँ पर जो है इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर और भारत का सबसे बड़ा लाइब्रेरी, इसके अलावा डेढ़ सौ कमरे वाला एक और फाइव स्टार होटल और एक अलाइट क्लब। अलाइट क्लब के अलावा अपने पैडलेगंज चौराहे से जहाँ से एंट्री पॉइंट होती है वहाँ पर जो है कि लोटस ग्रुप की तरफ से five star hotel, JSR company की तरफ से JSR adventure park, JSR company की तरफ से जेएसआर प्लाजा। तो यानी कि दोस्तों काफ़ी बड़ी बड़ी परियोजनाएं जो है प्रेजेंट टाइम में अपने गोरखपुर के मरीन ड्राइव पर अंडर कंस्ट्रक्शन में है, जबकि और भी बड़ी बड़ी परियोजनाएं जो है कि ऑलरेडी बन भी चुकी हैं। जो बड़ी बड़ी परियोजनाएं जो अभी रिसेंटली कंप्लीट हुई हैं उन परियोजनाओं में ये जो आप सामने देख रहे हो कोर्टयार्ड मैरियट ग्रुप का फाइव स्टार होटल, और ये जो आप सामने देख रहे हो जेएसआर कंपनी के द्वारा जेएसआर गार्डन फ़ूड पार्क, तो काफ़ी कुछ जो है कि गोरखपुर मरीन ड्राइव पर ऑलरेडी बन चुका है। तो वहीं अपने रामगढ़ ताल में जो है कि क्रूज भी चलने लगा है। क्रूज के अलावा जो है कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा फ्लोटिंग रेस्टोरेंट भी जो है ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो चुका है। बहुत जल्द उसकी ग्रैंड ओपनिंग भी होने वाली है। तो काफ़ी सारी परियोजनाएं जो हैं कि अपने गोरखपुर के मरीन ड्राइव के आसपास जो है कि चल रही हैं। तो ये भी दोस्तों काफ़ी बड़ी खुशखबरी है अपने गोरखपुर वासियों के लिए। और कुछ अपकमिंग प्रोजेक्ट्स की अगर बात की जाए तो आपको बता दूं कि अपने देश का सबसे बड़ा वाटर फाउंटेन भी जो है कि प्रस्तावित है अपने इसी रामगढ़ ताल में। और वाटर फाउंटेन के अलावा जो है कि एक काफ़ी बड़ा लंदन आई का भी जो है कि प्रपोजल जो है कि बनाया गया है। और गोरखपुर में बनने वाला जो लंदन आई होगा तो बता दूं कि वह रियल में जो लंदन आई है उससे भी बड़ा लंदन आई गोरखपुर में बनने वाला है। एक सौ इक्यावन मीटर उसकी हाइट होगी। और भी कई परियोजनाएं जो है कि गोरखपुर के रामगढ़ ताल क्षेत्र में चल रही हैं, जैसे कि सी प्लेन का प्रोजेक्ट हो गया। इसके अलावा नौका विहार फेज टू का भी काम जो है कि जोरों शोरों से चल रहा है। यानी कि दोस्तों आने वाले अगले एक से डेढ़ साल में अपने गोरखपुर के मरीन ड्राइव का जो क्षेत्र है अपने यूपी का सबसे पॉश एरिया भी होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए।